हेलो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा प्रणाम। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज्ञानवर्धक एवं धन प्राप्ति का मूल मंत्र है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर औरत का वह कौन सा अंग बेशर्म होकर दबाने एवं चूसने से घर में अचानक अपार धन की प्राप्ति होती है। जो भी मनुष्य औरत का यह अंग दबाता व चूसता है उसके घर में सदैव माँ लक्ष्मी का वास रहता है और माँ लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि औरत का वह कौन सा अंग जिसे हर पुरुष को दबाना व चूसना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज की इस वीडियो में और आज की इस बेहद ज्ञानवर्धक जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से शेयर कर रहा हूं। दोस्तों, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो के कमेंट में ज़रूर जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखें। दोस्तों, एक बार की बात है, एक गांव में श्याम नाम का व्यक्ति रहता था और वह बहुत ही गरीब था। तो उसकी पत्नी लगातार उसे ताना मारती थी कि आप बहुत गरीब हैं, आप हमारे लिए कुछ नहीं करते हैं। तो वह बहुत ही परेशान हो जाता था। एक दिन जब उसकी पत्नी ने उसे बहुत ही ताना सुनाया तो वह घर से बहुत दूर निकल गया। तो अचानक उसे एक साधु दिखाई दिए, तो वह झट साधु के पास गया। साधु से बोला कि हे महाराज, मुझे कुछ ऐसा बताइए जिससे कि मैं धनवान बन सकूं। मैं बहुत गरीब हूं और मेरी पत्नी लगातार मुझे ताना मारती है कि आप हमारे लिए कुछ नहीं करते हैं। तो मुझे कुछ इस प्रकार से बताइए कि जिससे कि मेरे घर में धन की अपार वृद्धि हो सके। तो साधु जी कहते हैं कि आप बिल्कुल धनवान हो जाओगे, परंतु आपको एक कहानी सुननी पड़ेगी और आपको उसी प्रकार से फॉलो करके आप भी धनवान बन सकते हैं, आपके घर में अपार धन की प्राप्ति हो सकती है। तो साधु जी उसे एक कहानी सुनाते हैं। साधु जी कहते हैं कि एक नगर में एक किसान और उसकी पत्नी रहती थी। दोनों में बहुत ही ज़्यादा प्रेम था और उनकी प्रेम की कहानियाँ संपूर्ण नगर में फैली हुई थी। एक दिन जब राजा और रानी ने उनकी प्रेम की कहानियाँ सुनी, प्रेम के बारे में सुना, तो राजा ने सोचा कि क्यों ना हमारे संपूर्ण नगर में इसी प्रकार सभी के घर में प्रेम बना रहे। तो राजा ने एक योजना बनाई और अपने सैनिकों को बुलाया कि कहा कि आप संपूर्ण क्षेत्रवासियों को, संपूर्ण नगरवासियों को अवगत करवाएं कि रात को सभी लोग अपने अपने घर में घी के दिए जलाएंगे।
तो राजा के जो सैनिक थे वो सभी लोगों को अवगत कराते हैं कि राजा ने कहा कि सभी लोग अपने अपने घर में घी के दिए जलाएंगे। तो सभी लोगों ने अपने अपने घर में जब रात हुई तो घी के दिए जलाए और राजा और रानी बाहर में सबसे सभी के घरों को देख रही थी। जैसे जैसी रात होती गई तो अन्य सभी लोगों के घी के दिए तो बुझ चुके थे, किंतु जो किसान और उनकी पत्नी थी उनके घर में लगातार घी के दिए जल रहे थे। तो राजा ने रानी को कहा कि देखिए, सभी लोगों के घर के दिए तो बुझ चुके हैं, किंतु किसान के घर में इतना प्रेम है कि उनकी प्रेम की सुगंधता से आप देख सकते हैं कि घी के दिए तक नहीं बुझ पाए, घी के दिए लगातार प्रेमता से जल जल रहे हैं। तो रानी ने कहा कि उनकी घर में जो महारा जो किसान की पत्नी है वह बहुत ही समझदार है, इसलिए उनके घर में प्रेम बना रहा है, दोनों के बीच प्रेम है। तब तक राजा ने कहा कि नहीं रानी, आप गलत बोल रहे हैं, किसान बहुत ही समझदार है, इसी वजह से उनके घर में दोनों में आपस में प्रेम है और उसी प्रेम से वो दोनों रहते हैं। तो रानी ने बोला कि नहीं, पत्नी समझदार है। राजा ने कहा कि नहीं, वह किसान समझदार है। तो रानी ने कहा कि ठीक है, अब इसकी एक परीक्षा लो, तभी मैं मानूंगी कि किसान समझदार है या उसकी पत्नी समझदार है। तो राजा कहते हैं, अपने सैनिकों को बुलाते हैं और अपने सैनिकों को बोलते हैं कि आप किसान के घर में जाओ और जब वहाँ पे उसकी पत्नी नहीं रहेगी तो उस समय किसान को बोलना कि राजा ने कहा कि आप अपनी पत्नी को छोड़ दो और हम आपको बहुत सारा धन दौलत देंगे और जितनी आपकी खेत है उसका चार गुना आपको और खेत देंगे। तो किसान को जब आ, राजा के सैनिक बताते हैं कि राजा ने आपको ऐसे ऐसे बात बोला है कि आप आ, अपनी महारानी अपनी पत्नी को छोड़ दो, हम आपको बहुत सारा धन दौलत देंगे और आपकी आ, जितनी खेत हैं उसका चार गुना और बढ़ा के देंगे। तो जैसे किसान सुनता है तो वह सैनिकों को बोलते हैं कि आप तुरंत राजा के पास वापस चले जाइए और बोलिए राजा को कि नहीं, मैं पैसों के लिए, पैसों की खातर अपनी पत्नी को नहीं त्याग सकता हूँ। मेरी पत्नी मेरे लिए सब चीज़ है, बहुत ज़्यादा है, महत्व रखती है मेरे जीवन में मेरी पत्नी। तो जैसे ही वहाँ से राजा के सैनिक लौटते हैं, वह राजा को बताते हैं कि महाराज, उसने तो ऐसा ऐसा कहा कि मैं अपनी पत्नी को नहीं छोड़ सकता हूँ। तो रानी ने सुना, वो चुप रह गई। तो फिर रानी ने सोचा, रानी ने बोला कि नहीं, अभी तो केवल उसकी परीक्षा हुई है, अब आप रानी की जो उसकी पत्नी है, यानी कि किसान की जो पत्नी है, उसकी भी परीक्षा लीजिए, वह भी बहुत समझदार है। तो राजा फिर अपने सैनिकों को रानी के पास भेजता है, बोलता है कि जिस समय वहाँ पे किसान नहीं रहेगा उस समय आपने रानी को उसको बोलना है, किसान की पत्नी को बोलना है कि राजा ने कहा कि यदि तुम अपने पति का, किसान का खून कर देती हैं, उसे मार देती हैं, तो हम आपको आधा राजपाट दे देंगे और जितनी आपके पास खेतें हैं उसका चार गुना आपको देंगे। तो जैसे ही किसान की पत्नी के पास राजा के सैनिक जाते हैं और वो सभी बताते हैं कि राजा ने कहा कि आप अपने पति को मार दीजिए और उसके बदले में हम आपको आधा राजपाट देंगे और जितनी आपके पास खेतें हैं उसका चार गुना आपको देंगे। तो वह बिल्कुल तैयार हो जाती है और वह बोलती है कि सैनिकों को कि हाँ ठीक है, मैं अपने पति को मार दूंगी, परंतु मुझे आधा राजपाट और चार गुना इस इतनी खेतों को मिलना चाहिए। तो जैसे कि वहाँ से सैनिक लौटते हैं और राजा और रानी के पास आते हैं और बोलते हैं कि महाराज, रानी तो तैयार हो, वो तो तैयार होगी, किसान की पत्नी तैयार हो गई है अपने पति को मारने के लिए। तो रानी अचंभित हो जाती है और बोलती है कि महाराज, राजा को बोलती कि महाराज मैं गलत थी, आप बिल्कुल सही थे। तो जैसे ही वो अपने घर आती है, वो किसान की पत्नी, तो उसे मार देती है। जब तक राजा वहाँ जाते थे तब तक उसने अपने पति को मार दिया था। तो राजा वहाँ भाग भाग के जाते हैं कि उसने आ, कहीं अपने पति को वास्तव में मार तो नहीं दिया। तो जैसे ही राजा अंदर पहुँचते हैं तो वो उसने अपने पति को मारा मार लिया होता है उस समय। तो राजा उसको बंदी बना देते हैं उस रान उस किसान की पत्नी को और बोलते हैं कि आपने क्यों अपने पति को मारा है। तो उसकी पत्नी बोलती है कि मैं तो इसे बहुत पहले ही मारना चाहती थी, इस किसान को बहुत पहले ही मारना चाहती थी, किंतु मैं तो इसके साथ लड़ना झगड़ता थी, परंतु ये ही मेरे को मनाता बुझाता था, मुझसे प्यार करता था। मैं तो नहीं करती थी उससे प्यार, परंतु वही करता था मुझसे प्यार। राजा ने बोला कि क्यों आखिरकार तुम उसे मारना चाहते थे, क्या करता था वह तुम्हारे साथ? तो उन्होंने राजा को कहा, उस किसान की पत्नी ने, कि वह मेरे नाक के ऊपरी हिस्से को बार बार दबाता था और मेरे जो कान का पिछला हिस्सा है उसे चाटता था, चूसता था उसे। तो किसा राजा ने बोला कि यह काम कब से हुआ? जब आप गरीब थे तब से? तो उसकी पत्नी ने कहा कि नहीं, पहले से तो नहीं करता था, परंतु अभी आ, कुछ समय में ही उसने ऐसा करना प्रारंभ किया।
तो साधु जब लास्ट में बात आती है तो साधु बोला, जो साधु थे उन्होंने उस उस श्याम को कहा कि आप इस कहानी से कुछ समझे? कि उसने बोला कि नहीं, मैं तो नहीं समझा। उसने, साधु ने उसे समझाया श्याम को कि भाई, जो व्यक्ति अपनी पत्नी का कान का पिछला हिस्से को चूसता है, चाटता है और अपनी पत्नी की नाक के ऊपरी हिस्से को दबाते हैं तो उसके घर में माँ लक्ष्मी का वास रहता है। क्योंकि औरत के कान के पिछले हिस्से में माँ लक्ष्मी का वास रहता है और जो व्यक्ति उसे चूसता है, उसे दबाता है नाक के ऊपरी हिस्से को, तो उसके घर में अपार धन की प्राप्ति होती है। किसान भी लगातार इसी वजह से बहुत अमीर बनता जा रहा था। वह अपनी पत्नी के नाक के ऊपरी हिस्से को और उसके कान के पिछले हिस्से को चाटता चूसता था, इसी वजह से उसके घर में अपार धन की प्राप्ति होती है। तो वह श्याम भी इसी प्रकार से अपने घर आते हैं और अपनी पत्नी का नाक के ऊपरी हिस्से को दबाता है और उसकी कान के पिछले हिस्से को चूसता चबाता है, दब चूसता है और चाटता है। तो वह श्याम भी एक दिन बहुत ही अमीर व्यक्ति बन जाते हैं। तो दोस्तों, यदि आपके घर में भी धन की किल्लत है, धन प्राप्ति नहीं हो पा रही है, आपके व्यवसाय में कुछ प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा है, तो आप इस उपाय को ज़रूर अपनाएं। इससे आपके घर में ज़रूर अपार धन की प्राप्ति होगी। यदि दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो कृपया हमारे यूट्यूब चैनल को अधिक से अधिक शेयर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो को ज़रूर लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।